प्रदेश वन विकास निगम के उपाध्यक्ष केहर सिंह खाची ने कहा है कि निगम में रिक्त पड़े पदों को जल्द भरा जाएगा और इसमें बेरोजगार युवाओं की भर्ती प्राथमिकता के आधार पर की जाएगी। आज कुल्लू में एक पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि वनों में बेकार पड़ी लकड़ी को निगम डिपुओं के माध्यम से बेचा जाएगा ताकि इसका ईंधन के रूप में इस्तेमाल कर सके। केहर सिंह खाची ने कहा कि वर्तमान सरकार का ध्यान वन, जल और पर्यटन विकास पर केंद्रित है ताकि प्रदेश को आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ाया जा सके।
लकड़ी हमारी वनों में कोई भी पेड़, चाहे वो दियार का हो चाहे अन्य किसी भी किस्म का हो, उसको किसी भी कॉस्ट पे तीन महीने के अंदर अंदर हमने उसको डिपो तक पहुंचाना है। ये व्यवस्था हमने करनी है और इस बात से भी मैं सहमत हूँ कि हमें इस व्यवस्था को करने के लिए थोड़ा सरकार को भी कुछ करना होगा, क्योंकि बहुत सारे सरकारी कर्मचारियों की कमी है, वन विभाग में है, निगम है, उस पर भी हम जल्दी ही निर्णय लेने वाले हैं कि जितने भी हमारे पास रिक्त पद पड़े हैं उसमें युवाओं को नौकरी दी जाएगी।